Friends, इस वीडियो में हम लोग भारत का दूसरा ऑफिशियल नाम इंडिया को बदलने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका दायर हुआ उसी के बारे में बात करेंगे। शायद आपको पता होगा इस याचिका का सुनवाई जो है उनतीस पाँच दो हज़ार बीस को यानी पिछले शुक्रवार को ही होना था, लेकिन चीफ जस्टिस का ना होने के कारण इसका सुनवाई को दो जून दो हज़ार बीस तक टाल दिया गया, यानी इसका सुनवाई जो है अब दो जून को होगा। तो वीडियो में आगे हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं हमारे देश को किस किस नाम से जाना जाता है। तो हमारे देश को मूलतः चार नाम से जाना जाता है। पहला तो आर्यावर्त, दूसरा भारत, तीसरा हिंदुस्तान और चौथा जो है इंडिया। आर्यावर्त जो है हमारे देश का सबसे पुराना नाम है, यानी प्राचीन काल से ही इस नाम का प्रचलित है। इसका वर्णन आपको महाभारत में भी मिल जाएगा। दूसरा भारत। भारत जो है राजा दुष्यंत और शकुंतला देवी के पुत्र भरत के नाम अनुसार हमारे देश का नाम जो है भारत पड़ा। तीसरा हिंदुस्तान। हिंदुस्तान हमारे देश का नाम इसलिए पड़ा था क्योंकि पहले जमाने में हमारे देश में केवल हिंदू लोगों का ही वास था और इसी के चलते हमारे देश का नाम जो है हिंदुस्तान पड़ा। और चौथा जो है वो है इंडिया। कहा जाता है इंडिया नाम जो है वो सिंधु नदी के नाम अनुसार पड़ा है, क्योंकि सिंधु नदी को इंग्लिश में इंडस वैली कहा जाता है और इंडस वैली से ही इंडिया नाम का उत्पत्ति हुआ है। तो ये था हमारे देश के चारों नाम और वो नाम कैसे पड़ा उसी के बारे में। ये चारों नामों में से सिर्फ दो नाम जो है ऑफिशियल नाम है, पहला है भारत और दूसरा है इंडिया। लेकिन अब इंडिया नाम शायद बदलने वाला है, क्योंकि दिल्ली सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर किया गया है जिसमें देश के नाम से जुड़े अनुच्छेद एक में बदलाव करने की मांग किया गया है, जिसकी सुनवाई उनतीस पाँच दो हज़ार बीस को यानी पिछले शुक्रवार को ही होना था, लेकिन चीफ जस्टिस के नहीं होने के कारण इस सुनवाई को आगे टाल दिया गया है, यानी अब ये सुनवाई जो है दो जून दो हज़ार बीस को होने वाला है। याचिका में सुप्रीम कोर्ट से ये मांग किया गया है कि वो सरकार को अनुच्छेद एक में बदलाव करने का निर्देश दे। याचिका में भारत का जो इंडिया नाम है उसको बदलकर सिर्फ भारत या हिंदुस्तान रखने की भी मांग किया गया है। याचिकाकर्ताओं का कहना है कि ऐसा करने से हमें तानाशाही अतीत से छुटकारा मिलेगा, साथ ही स्वतंत्र सेनानियों का बलिदान भी सार्थक होगा। याचिका में अनुच्छेद एक में शामिल प्रावधानों को लेकर उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई संविधान सभा की बहस का भी जिक्र किया गया। कहा गया कि संविधान सभा में देश के नाम भारत या हिंदुस्तान रखने के पक्ष में मजबूत लहर थी। साथ में ये भी कहा गया कि अब समय है कि देश को उसकी असली नाम से पहचाना जाए। ये एक ऐसा समय है जिस समय हम अपने शहरों को उसकी प्राचीन नाम दे रहे हैं।
तो आप मुझे नीचे कमेंट में ये बताइए कि आपको क्या लगता है, इंडिया का नाम जो है बदलकर क्या भारत कर देनी चाहिए या हिंदुस्तान करनी चाहिए। नीचे कमेंट जरूर करिए। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करूंगा वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करिए, फ्रेंड के साथ शेयर करिए और अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।